Hello everyone and welcome back to KSEZ Solutions आज के इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं 7-step model of migration into the cloud मतलब हमारा कोई भी एक enterprise application है अगर हम चाते हैं कि हम उसे cloud के उपर shift कर दे तो उसके लिए total 7 steps होते हैं वो 7 steps क्या है, let's see 1st step कहता है कि conduct cloud migration assessments मतलब कुछ चीजों की ने यार assessment conduct करो कुछ चीजों वो assess करों की जाच पर दाल करो कि इसको cloud के उपर shift करना है तो इसमें क्या-क्या changes आएंगे जैसे code में क्या changes आएंगे उसके बाद tools हमें कौन से use करने पड़ेंगे मतलब एक होती है रहा आपकी चीज़ पढ़े हो समझते हो अगर आप तो application level पर क्या changes है एक code level पर क्या changes है तो वो सब चीजों की assessment करो और देखो कि क्या changes आएगे जब हम उसे cloud के उपर shift करेंगे next है हमारे पास isolate the dependencies अब इसमें क्या dependencies है इसका ये मतलब है कि जब हम कोई भी चीज़ को cloud के उपर shift करेंगे तो basically क्या है कि अगर वो चीज़ हमारे एक laptop में पढ़ी है suppose करो है application तो उस laptop में वो एक दूसरे software के उपर में भी dependent हो सकती है है ना तो अब हमें इन सब चीज़ों को isolate करना पड़ेगा सारी dependencies को अलग अलग isolate करना पड़ेगा and then यह चीज़ हम उपर ही assess कर चुके होंगे कि जो पहले dependencies है वो नहीं तरीके में software cloud के उपर कैसे change की जा सकती है तो अब इस step में next step क्या होता है पहले हमने assess कर लिया कि dependencies कौनसी कौनसी थी first step में और next step में second step में हमने उन्हे isolate कर दिया और उनके solution ढूंदा कि cloud के उपर shift करने के बाद वो कैसे जो intermittent कुछ वो थे processes थे वो कैसे cloud के उपर काम करेंगे ठीक है next map the messaging and the environment अब इसका यह मतलब है कि क्या रहेगा हमारा data center में मतलब data center आपको पता है ना क्या होता है एक ऐसी जगह होती है जहाप हमारे cloud का जो सारा हार्डवेर रैंट सारी working है उसे एक जगह में पड़ी होती है तो map करना messaging and environment पतलब short में बोले तो कि ये चीज़ recite करो कि क्या चीज़ है हमारी data center में पड़ी रहेंगी और कौन सी चीज़े है जो हम अपने cloud के उपर भेजेंगे बस ये इसका सबसे easiest मतलब है अब दिखो हमने कुछ चीज़े cloud के उपर भेज दी अब cloud के उपर भेजने के बाद कुछ क्या पता softwares जो है हमारे application के वो सही से काम नहीं कर रहे है कोई ऐसे processes है जो पहले सही काम कर रहे थे आप सही तरीके से नहीं काम कर रहे तो functionality lost हो गई तो हमने क्या कि उससे re-architect किया मतलब फिर से हमने उसको कुछ कुछ changes किये उसके architecture में उसके कोई functioning में कुछ नहीं कुछ changes किये और उसको implement कर दिये lost functionalities को मतलब अब जो lost functionalities थी जो चीज़े पहले अभी-भी migrate करने के बाद cloud पर नहीं काम कर रही थी अब वो चीज़े functionalities वापस हमारी आ चुकी है cloud पर जाने के बाद ठेक है next है leverage cloud functionalities and features अब इसमें क्या होता है इसके leverage के लिए आप एक word मिलेगा augment यह मैं end में आपको बताऊंगा क्या है leverage or augment augment मतलब होता है increase कर दो जैसे हमने देखा कि रिया architect किया था lost functionalities को इसमें भी वही मतलब है same बस इसका क्या difference है कि इस step में हम और functionalities को add करते हैं lost functionalities हमने वो की implement कर दी पिछले step में और next step होता है कि और जो हमने functionalities add करनी है उनको हम add कर देंगे अपने cloud के उपर ठीक है next है test the migration अब भई हमने सब कुछ cloud के उपर डाल दिया है अब हमें उसको test करना है अपनी application को कि क्या वो cloud पर जाने के बाद सही से काम कर रही है and last है iterate and optimize अब हम उसको बार बार टेस्ट करते जाएंगे बार बार उसको check करेंगे and जो changes करने है उसे optimize हम करते जाएंगे जिस वे में हम चाते है उस उस वे में change करते जाएंगे and finally हमारे पास यह seven steps के बार एक ऐसा application जो हमारी नॉर्मल नॉर्मल लैपटॉपस पर चल रही थी मैं भी कहलो तो वह अब हमारे cloud पर जा चुकी है ठीक है और यह है एक model जो एक diagrammatic view है आप paper में जब भी एक question है तो आप यह चीज़ ज़रूर बना के आना यह क्या कहता है कुछ नहीं यहां से जो हमने लिखा था ना उसी में से एक एक अक्षल उठाके हमने इसको बना लिया start के बाद assess करना है assess करने के बाद isolate करना isolate the loss functionality isolate the dependency sorry उसके बाद map करना है map third point से फिर उसके बाद re-architect किया फिर augment किया augment करना मतलब increase करना किसी चीज में कुछ add-on करना उसके बाद test किया optimize कि और end हो गया तो guys यह थे total seven step model of migration into the cloud I hope आपको इस वीडियो अच्छा लगा या अगर अच्छा लगा तो please like कर देना hit the like button and yes do subscribe to my youtube channel and जितना इस वीडियो को शेर कर सब उतना शेर कर देना thank you